नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Techno Defense Update पे। तो दोस्तों, कुछ ही दिनों में आप सबको पता है कि भारत अपने एरो इंडिया को यहां पर होस्ट करने वाला है और 2021 का जो एरो इंडिया था तो उस समय एचएएल ने अपना जो कैट्स प्रोग्राम है वो यहाँ पर अनवील किया था। तो अगर आप कैट्स प्रोग्राम के ऊपर एक पूरी डिटेल्ड वीडियो चाहते हैं तो उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में जा कर के लिख सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा प्रोग्राम है जिसके अंदर आप सबको नए नए जो वेपन्स हैं वे भी देखने को मिल जाएंगे और अलग अलग वेपन्स अलग अलग रोल के लिए देखने को मिल जाएंगे। तो इसी के साथ में अगर आप इसके मेन वेपन्स की बात करते हैं तो उसमें आप सबको Cats Warrior, Cats Infinity, Cats Alpha और जो कैट्स हंटर मिसाइल है वो आप सबको इस पूरे पैकेज के अंदर देखने को मिल जाएगी। तो कुछ समय पहले एचएएल ने यहाँ पर कुछ बदलाव किए हैं, जहाँ पर इन्होंने इसके अंदर जो दो नए और हथियार हैं उनको ऐड किया है, जिससे कि ये और ज़्यादा लीथल होगा। और इसी के साथ में भारत और हमारी एचएएल दुनिया की पहली ऐसी कंपनी बन चुकी है जो कि इस तरह के एक integrated network centric warfare programme के ऊपर काम कर रही हो। तो दोस्तों, इसके अलावा ये जो दो नए वेपन्स इसके अंदर ऐड किए गए हैं तो उनकी जो इमेज है उसे आप सब स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं, जहां पर इसके जो सारे वेपन्स हैं उनको भी दिखाया गया है। लेकिन ये जो दो नए वेपन्स यहाँ पर दिखे हैं तो इनसे यहाँ पर ये जो प्रोग्राम है इसको और ज़्यादा बूस्ट मिलेगा और साथ में ये और ज़्यादा यहाँ पर घातक हो जाएगा। हालांकि ये जो फोटोज़ हैं तो ये मीडिया में आप सबको पहले भी दिखी होगी, लेकिन यहाँ पर आज की तारीख में इनके ऊपर बात करने का सबसे बड़ा कारण ये है कि इसमें ये जो दो नए हथियार हैं तो इनको हम Omca और साथ में हेल ड्रोन के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर इसके बाद में आप सबने कुछ दिन पहले देखा होगा कि भारतीय वायुसेना ने अपने जो मिग 21 फाइटर जेट है तो इनको रिटायर करना शुरू कर दिया है। तो ऐसे में ये जो फाइटर जेट है ये भी इस प्रोग्राम से यहाँ पर जुड़ सकते हैं, क्योंकि सबसे पहले तो भारतीय वायुसेना ने यहाँ पर लगभग तीन की संख्या में जो फाइटर जेट है उनको आइडेंटिफाई किया है, जिसका इस्तेमाल यहाँ पर इस प्रोग्राम में डिकोय और साथ में जो सुसाइड अटैक्स हैं तो इनको करने के लिए किया जा सकता होगा। तो अगर आप इन तीनों फाइटर जेट की बात करते हैं तो यहाँ पर मिग 21, किरण और साथ में जो मिग 27 जैसे फाइटर जेट है इनका यूज़ किया जाएगा और हमारे जो जैगवार फाइटर जेट है तो उनका भी यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है। तो Omca का यहाँ पर ये साफ मतलब है कि हमारे जो रिटायर होने वाले फाइटर जेट है तो उनको यहाँ पर एक ड्रोन में बदला जाएगा या फिर इनमें जो अनमैन्ड की कैपेबिलिटीज़ है उनको डाला जाएगा। किरण के अंदर आप सबने पहले ही देखा होगा कि एचएएल ने इसके ऊपर काम शुरू कर दिया है, जहाँ पर इसको अनमैन्ड बनाया जा रहा है। तो Omca की जो फुल फॉर्म है उससे भी यहाँ पर साफ होता है कि ये प्रोग्राम हमारे जो रिटायर होने वाले फाइटर जेट है तो उनको अनमैन्ड करने के लिए यहाँ पर यूज़ किया जा रहा है। इसी के साथ में यहाँ पर Omca की जो फुल फॉर्म है तो उसे ऑप्शनली मैन कॉम्बैट एयरक्राफ्ट के तौर पर जाना जाता है। तो इसके बाद में हमारी एचएएल इस पूरे प्रोग्राम के ऊपर हमारी जो प्राइवेट कंपनी है या फिर जो स्टार्टअप है उसके साथ मिलकर के काम कर रही है, जिसे हम सब एनआरटी यानी कि new space research and technology के नाम से जानते हैं। और इनकी सबसे ज़्यादा बड़ी खूबी ये होगी कि आप सबको पता होगा कि जो ड्रोन्स होते हैं तो ये काफ़ी ज़्यादा लिमिटेड क्वालिटी में जो पेलोड है उसे अपने साथ कैरी करने में सक्षम होते हैं। लेकिन हम यहाँ पर जो फाइटर जेट है तो उनमें अनमैंड की जो कैपेबिलिटीज़ है उनको यहाँ पर डालेंगे, जिससे कि यहाँ पर ये 1000 किलोग्राम से भी ज़्यादा का जो पेलोड है उसे अपने साथ कैरी करने में सक्षम होंगे। इसके अलावा ये पेलोड आप सबको कई टन्स के अंदर का भी देखने को मिल सकता है। तो इसके बाद में अब हम बात कर लेते हैं इसके सेकंड सिस्टम की। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में ही बताया कि अगर आप इनके बारे में डिटेल से जानना चाहते हैं तो प्लीज़ से कमेंट सेक्शन में जा कर के मेंशन कर दीजिएगा। तो यहाँ पर जो सेकंड सिस्टम है तो वो एक एच का नया UCAV होगा। और अगर आप डिज़ाइन वाइज इसको देखते हैं तो यहाँ पर ये साफ दिखता है कि ये एक स्टेल्थ ड्रोन यहाँ पर होने वाला है, यानी कि इसका जो आरसीएस है वो भी आप सबको काफ़ी ज़्यादा कम देखने को मिलेगा। लेकिन इसमें एक ही इंजन का यूज़ किया जाएगा जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होगा। इसमें हमारा जो स्वदेशी एच का H T F E twenty five engine है तो उसका यूज़ किया जाएगा, जो कि लगभग 25 किलो न्यूटन की जो थ्रस्ट है उसे जनरेट करने में सक्षम है। तो यहाँ पर इस ड्रोन के बारे में जो ज़्यादा डिटेल्स हैं वे आप सबको पब्लिक डोमेन में देखने को नहीं मिलेगी, लेकिन जो डॉक्यूमेंट्स और साथ में जिस तरह की इमेजेस सामने निकल करके आई है तो उससे लगता है कि ये एक ना तो मीडियम वेट और ना ही एक लाइट वेट कैटेगरी का ड्रोन होगा, बल्कि ये एक पाँच टन का हैवी वेट क्लास का ड्रोन होने वाला है। इसी के साथ में ये एक मल्टी रोल ड्रोन होगा जो कि सर्विलांस के साथ में जो वेपन्स है उनको भी फायर करने में सक्षम होगा। और उम्मीद है कि इसके ऊपर 1000 किलोग्राम से ज़्यादा का जो पेलोड है तो वो यहाँ पर माउंट किया जा सकता होगा। तो अगर आप इसको किसी कैटेगरी में डालना चाहते हैं तो इसे आप सब अमेरिकन एवेंजर और साथ में जो चाइना का डब्ल्यू जेड सेवन ड्रोन है तो इनकी कैटेगरी में डाल सकते हैं, लेकिन ये ड्रोन अपने से जो वेपन्स है उनको भी फायर करने में कैपेबल होगा। तो ओवरऑल अगर देखा जाए यहाँ पर तो ये जो प्रोग्राम है तो ये दुश्मन के जो स्ट्रेटेजिक लोकेशंस और साथ में उनके जो बड़े एसेट्स के साथ में एयर डिफेंस सिस्टम है तो उनको डिस्ट्रॉय करने में कैपेबल होगा और ख़ास तौर पर इसका जो इस्तेमाल है वो आप सबको उन्हीं के खिलाफ होते हुए दिखाई देगा। तो दोस्तों ओवरऑल इस पूरी वीडियो के बाद अब आप सबको क्या लगता है कमेंट सेक्शन में बताइएगा। साथ ही साथ अगर आप इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो चाहते हैं तो उसे भी आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। मैं ज़रूर से कोशिश करूंगा कि एक वीडियो इस पूरे टॉपिक के ऊपर आ जाए। तो बाकी तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।
तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो हो गए जमा धीरे धीरे था लम्हा अब तो होना है वही जो बनाए जाना। हम तो।